नमस्कार, स्वागत है आपका Self Study के चैनल पर। और आज हम इस वीडियो में चर्चा करने वाले हैं कि एक जो मूर्तिकार हैं अरुण योगीराज, ये कौन है जिन्होंने राम लला की जो मूर्तियां हैं उनको बनाने के लिए इनको चुना गया है। एक्चुअल में तीन मूर्तिकार हैं, पूरे भारत में से तीन मूर्तिकारों को चुना गया है कि वो राम लला की पाँच साल की आयु की एक प्रतिमा जो है वो बना के दें और उन तीनों में से उस प्रतिमा को चुना जाएगा। और अभी कहा जा रहा है कि जो इनके द्वारा, जो अरुण योगीराज हैं, इनके द्वारा जो है वो जो मूर्ति बनाई गई है राम लला की, उनको उस प्रतिमा को, मूर्ति को चुने जाने की संभावना है। तो आज हम इस वीडियो में अरुण योगीराज के बारे में चर्चा करने वाले हैं। देखिए, इस वीडियो की पीडीएफ जो है मैं आप लोगों को बता देता हूँ, टेलीग्राम का एक लिंक दिया मिलेगा डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, तो जाकर आप वहां से इस वीडियो की पीडीएफ डाउनलोड कर सकते हैं। तो चलिए शुरू करते हैं। अभी हाल ही में आज ही की न्यूज़ है, मतलब कि जिस दिन आप ये वीडियो देख रहे हैं जनवरी दो, मतलब आज की नहीं, जनवरी दो की न्यूज़ है, मैं तीन जनवरी को ये वीडियो बना रहा हूँ। तो यहाँ पर क्या हुआ कि राम लला जो प्रतिमा है वहाँ पर एक तो ये लेकर बात हो रही है कि क्या उनका जो रंग है वो श्याम या फिर श्वेत, ये क्या रखें। तो यहाँ पर काफ़ी सारे जो जो ट्रस्टीज़ हैं वो कह रहे हैं कि योगीराज का जो जो प्रतिमा है, जो मूर्ति है, उनको क्या किया जाए, सेलेक्ट किया जाए। यहाँ पर अब देखिए श्याम और श्वेत ये दो कलर तो लेकर बहस हो ही रही है कि भाई कौन से कलर को हम जो है वो वहाँ पर रखेंगे मंदिर के अंदर। तो 22 जनवरी को अयोध्या में राम मंदिर का उद्घाटन होने के साथ कर्नाटका के जो भाजपा नेता हैं उन्होंने अरुण योगीराज को बधाई दे रहे हैं। वो ये कह रहे हैं कि वो तीन मूर्तिकारों में से एक है जिन्होंने राम लला के जो बचपन में जो भगवान राम की मूर्तियां बनाई हैं उनको चुन लिया गया। ये कह रहे हैं, अभी ट्रस्ट ने ऐसा कुछ बोला नहीं है। जो यहाँ पर जो त्रि ट्रस्ट है, मतलब कि जो Ayodhya राम अयोध्या में जो राम मंदिर बना रहे हैं, जो वो ट्रस्ट है, उन्होंने अभी तक किसी को चुना नहीं है। एक्चुअल में तीन ही कलाकारों को, जो मूर्तिकार हैं, उनको चुना गया है। मतलब उन तीनों में से सिलेक्ट किया जाएगा किसी एक को। अभी तक घोषणा नहीं हुई है ऑफिशियली कि भाई हमने इनको चुन लिया है या अरुण योगीराज को। अभी तक चीज़ें चल रही हैं, लेकिन आने वाले टाइम में बहुत जल्दी चीज़ें क्लियर हो जाएंगी। लेकिन काफ़ी सारे लोगों ने, जैसे कि जो आ, हमारे जो एक affair union minister parliament affair Pralhad Joshi हो गए, या फिर कहूँ कि जो former chief minister B S Yediyurappa हो गई, इन्होंने अरुण योगीराज को बधाई तो दे ही दी है कि मुबारक हो, आपकी जो प्रतिमा है उसको चुन लिया गया है। लेकिन अभी तक ऑफिशियली अनाउंसमेंट नहीं हुई है। लेकिन जहां तक लग रहा है, जो न्यूज़ आ रही है कि भाई अरुण योगीराज के जो प्रतिमा है उनको चुना गया है। खैर मैं कंफर्म नहीं कर रहा हूँ, ये न्यूज़ ऐसे बता रहे हैं, क्योंकि आप देखेंगे ना कि एक आर्टिकल, पर्टिकुलर एक आर्टिकल आता है इंडियन एक्सप्रेस के अंदर, जिसके अंदर अरुण योगीराज के जो प्रतिमा है उसके बारे में बताया जाता है कि उन वो कौन है, उन्होंने कैसे इस प्रतिमा को बनाया है, ये सारी चीज़ें बताई गई वहाँ पर। खैर अब बात कर लेते हैं कि कौन है Arun Yogiraj. 38 ईयर ओल्ड जो योगीराज हैं वो एक फेमस मूर्तिकार के परिवार में से आते हैं। उन्होंने एमबीए कर रखा है। कुछ टाइम उन्होंने एक प्राइवेट कंपनी के अंदर जॉब भी की, लेकिन वो वापस अपने पारिवारिक पेशे के अंदर आ गए। वो कहते हैं कि वो 11 साल से अपने पिता के साथ हेल्प कर रहे हैं मूर्ति कला के अंदर, मूर्ति बनाने के अंदर। कुछ महीनों तक उन्होंने प्राइवेट सेक्टर के अंदर काम किया, लेकिन जब उन्होंने काम किया उनको एहसास हुआ कि यार कि उनका जो पैशन है वो मूर्ति कला ही है, इसलिए वो अपनी जॉब छोड़कर 2008 में घर आ गए थे। जबकि उनके पिता जो है उन्होंने जो अरुण अर्जुन क्या कह रहे हैं अरुण योगीराज के जो जो डिसीजन था जॉब छोड़ने का उसका समर्थन किया था, लेकिन उनकी माँ इस बात से काफ़ी ज़्यादा नाराज़ थी कि उनके बेटे ने जॉब छोड़ दी। उनकी माँ भी खुश हुई 2014 के अंदर जब अरुण योगीराज जी को क्या हुआ, दक्षिण भारत में युवा प्रतिभा पुरस्कार मिला था। उनके दादा बी बसवन्ना शिल्पी को मैसूर के राजाओं का संरक्षण प्राप्त था और उन्होंने मैसूर महल के शाही गुरु शिल्पी सिद्धांति सिद्धलिंग स्वामी द्वारा प्रशिक्षित किया गया था। अरुण योगीराज के पास हाल ही के टाइम में पंद्रह कारीगरों की एक टीम है और जो उनके साथ उनके अलावा जो है कुछ छात्रों की एक टीम है जो उनसे कला सीखने के लिए स्वेच्छा काम कर रही हैं। उन्होंने कई सारे स्टूडेंट्स को कॉस्ट फ्री ऑफ कॉस्ट प्रशिक्षण भी दिया है। साथ ही साथ अरुण योगीराज जी क्या करते हैं, बच्चों को क्ले मॉडलिंग या अन्य कौशल में प्रशिक्षित करने के लिए मैसूर के ब्रह्मर्षि कश्यप शिल्प कला शाला एक ट्रस्ट भी चलाते हैं। उनकी कुछ प्रसिद्ध रचनाओं की अगर हम बात करें तो एक अभी आपने देखा होगा दिल्ली के अंदर 28 फीट एक फ्रीडम फाइटर सुभाष चंद्र बोस जी की जो एक प्रतिमा, एक मूर्ति जो वहां पर लगाई गई, ग्रेनाइट पत्थर की जो मूर्ति वहां पर शामिल है। उसके अलावा केदारनाथ उत्तराखंड के एक 12 फीट ऊंची आदि शंकराचार्य की मूर्ति, श्री राम हर कृष्ण परमहंस की भारत की सबसे 10 फीट की ऊंची अखंड सफेद संगमरमर की मूर्ति है। इसके अलावा भारत भर में अलग अलग मंदिरों में भगवान पंचमुखी गणपति, भगवान महाविष्णु, देवी बाण शंकरी की मूर्तियां स्थापित की गई थी जो अरुण योगीराज जी के द्वारा बनाई गई थी। ये इनके कुछ काम हो गए। उन्होंने रामलला की मूर्ति को कैसे तैयार किया, देखिए योगीराज जी ने कहा कि ट्रस्ट ने तीन मूर्तिकारों को कहा था कि पाँच साल पुरान, मतलब यहाँ पर ये हिंदी में मिस्टेक हो गई, आप देखेंगे इंग्लिश में ये चीज़ें लिखी हुई हैं। मैंने क्या किया है, इंग्लिश में टाइप किया था, सीधा ट्रांसलेट में जाके मैंने लिखा और मतलब कॉपी पेस्ट किया और जैसा निकल के आया मैंने वैसा यहाँ पे लिख दिया। ये थोड़ा सा यहाँ पर मिस्टेक है। ये बात बोली गई है कि उनको कहा गया था कि पाँच साल एक रामलला हमें दिखने चाहिए, तो ये बात बोली गई थी तीन मूर्तिकारों को। तो उन्होंने क्या कहा कि इनकी जो हाइट है वो कितनी होनी चाहिए, इक्यावन इंच, यानी 4.25 फीट इनकी हाइट होनी चाहिए। तो उन्होंने काफ़ी जगह से पत्थर मंगाए थे, नेपाल से भी मंगाए थे, मैसूर से भी मंगाए थे, राजस्थान से भी मंगाए थे। तो मैसूर से जो पत्थर मंगाया गया था कृष्णशिला, इनका इन्होंने चयन किया। देखिए पत्थर सेलेक्ट करने के पीछे भी रीजन था।
देखिए, काफ़ी सारे जो वैज्ञानिक थे उन्होंने इस पत्थर की भी पुष्टि, मतलब हाँ भी भरी कि हाँ ये पत्थर सही है। इनमें से कुछ पत्थर जो है, आप देखिए, आप देखते होंगे कि जब हम मंदिर में जाते हैं तो हम क्या करते हैं कि जल चढ़ाते हैं, दूध चढ़ाते हैं। तो क्या होता है कि कुछ एक ऐसे जो स्टोन होते हैं, जो पत्थर होते हैं, जो प्रतिक्रिया एक रिएक्शन हो जाता है दूध के साथ या पानी के साथ। तो वहां पर क्या किया गया, इन सब चीज़ों का ध्यान में रखते हुए कृष्ण शिला एक अद्वितीय पत्थर है जहां पर किसी भी लिक्विड चीज़ का कोई भी प्रतिक्रिया नहीं होगी, कोई रिएक्शन नहीं होगा। और कर्नाटक में लगभग एक हज़ार साल से इस पत्थर का यूज़ किया जा रहा है, ये खुद अरुण योगीराज जी ने कहा है। अब कल उनके अलावा उन्होंने कहा कि जहां भगवान कृष्ण के बचपन के संदर्भ में, वहीं भगवान राम के बचपन के बारे में कुछ वर्णन उपलब्ध हैं। मैंने इन्होंने मतलब कि मैंने नहीं, ये अपने शब्द कहते हुए हैं कि मैंने कुछ स्कूलों का दौरा किया। मैसूर के एक प्रोग्राम चलता है मैसूर में बच्चों का, चिन्ना रमेला, चिन्ना रमेला रंगायन में एक ग्रीष्मकालीन शिविर लगता है जहाँ पर काफ़ी सारे बच्चे आते हैं। तो वहाँ पर ये गए, लगभग बारह सौ फोटोज़ इन्होंने क्लिक की। उन बारह सौ फोटोज़ को क्लिक करने के बाद इन्होंने खुद एक ऐसा चेहरा तैयार करने की कोशिश की जो बहुत ज़्यादा मासूम दिखता है, जो जिसके अंदर एक दिव्यता भी होनी चाहिए। ये देखिए, इनको दो महीने लग गए इसके अलावा ये सिलेक्ट करने में। अगले चार महीनों में उन्होंने मूर्ति को गढ़ा। योगीराज ने कहा, चूंकि मैं अपने घर Ayodhya, Ayodhya में मतलब दूर था, मैंने लगभग एक दिन के अंदर बारह घंटे काम करता था और उसके बाद अगले दिन के कुछ होमवर्क भी करता था। मूर्ति पर काम करने के व-, अरे ये चल रहा है, नहीं चल रहा, हाँ, मूर्ति पर काम करने वाले अन्य दो मूर्तिकार बेंगलुरु के, मतलब कि आपने एक अरुण योगीराज जी के बारे में जान लिया, बाकी दो कौन है, बेंगलुरु के ही हैं, जे एल भट्ट और राजस्थान के हैं सत्यनारायण पांडे। ट्रस्ट ने इन तीनों को मूर्तियों में से, मतलब देखिए इन तीनों में से ही क्या होगा, किसी एक को चुना जाएगा, बाकी दो का क्या होगा, बाकी दो को मंदिर के परिसर में ही रखा जाएगा। ऐसा नहीं कि उनको मतलब नहीं, उनका कोई वैल्यू नहीं होगी, डेफिनेटली उनकी वैल्यू होगी। काफ़ी प्रसिद्ध कलाकार हैं, ऐसा नहीं है कि कोई किसी को ऐसे ही दे दिया है, जाने माने हैं, काफ़ी उन्होंने मूर्तियां बनाई हैं, उनकी मूर्तियां काफ़ी जगह स्थापित भी की गई हैं। तो I hope so जो आज का, अरे बस इतना ही था क्या, अरे बस आज इतना ही था, ओके ओके ओके, तो बस आज के लिए इतना ही था। ये थोड़ा सा दिक्कत हो गई है, कोई ना, ओके, तो बस आज के लिए इतना ही था। वीडियो पसंद आई है तो बेशक मुझे बता सकते हैं, कैसे बताएंगे, वीडियो को लाइक करके। डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मतलब लिंक दिया मिलेगा आपको टेलीग्राम का, तो आप इस वीडियो की जो पीडीएफ है वहाँ से डाउनलोड कर सकते हैं। तो बस आज के लिए इतना ही था। Thank you for watching this video.